नमस्कार, मैं Ravish kumar. पिछले साल एक खबर आई कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन में आपका जो पैसा जमा है उस पर 8.1% की दर से ब्याज मिलेगा, घटा दिया गया। 45 साल में ये सबसे कम रेट माना गया। कहना मुश्किल है कि इस समय होम लोन पर 10% की दर से ईएमआई देने वाले मिडिल क्लास को यह बात पसंद आ गई होगी। कुछ लोग हताशा में ये बात कह देते हैं कि 100 रुपया लीटर पेट्रोल खरीदने वाले मिडिल क्लास को इससे फर्क नहीं पड़ा होगा, लेकिन ईपीएफओ में केवल मिडिल क्लास का पैसा नहीं लगता है। 27 करोड़ से अधिक कामगारों का पैसा इस फंड में लगा है। ज्यादातर निम्न मध्यम वर्गीय तबके के लोग हैं। अब इतनी बड़ी आबादी को यह खबर बताई जाए कि ईपीएफओ ने अपना पैसा अदाणी समूह की कंपनियों में लगाया है, तब उसकी क्या प्रतिक्रिया होगी? क्या आप तक यह खबर पहुंची भी है कि ईपीएफओ का पैसा अदाणी समूह में लगा है? आज के हिंदू अखबार में यह खबर छपी है और इस खबर में कहा गया है कि अगले 6 महीने तक आपके भविष्य निधि के पैसे से अदाणी के शेयर खरीदे जाएंगे, आपके पैसे से दाम चढ़ेगा और आपसे कहा जाएगा बजाओ ताली, ताली बजाओ, भारत के हमले का जवाब दिया जा रहा है। गोदी मीडिया यह सूचना हिंदी के दर्शकों को नहीं देगा। ऐसा नहीं है कि उसके पास कैमरे की कमी है, रिपोर्टर कम है। यहां आप देख ही रहे हैं कि अतीक अहमद के जेल ट्रांसफर का किस तरह से कवरेज किया जा रहा है। ऐसी खबरों के जरिए माहौल बनाने के जोश में आज गोदी मीडिया के एक बड़े चैनल ने अतीक अहमद को पेशाब करते हुए चैनल पर दिखा दिया, सीधा प्रसारण किया। वो वीडियो हम नहीं दिखा पा रहे हैं। आप हिंदी के दर्शकों और पाठकों का अपमान अब इस नए लेवल पर पहुंचा दिया गया है। इन चैनलों को अच्छी तरह से पता है कि आप दर्शक गोदी मीडिया को देखना बंद नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ऐसा करना बहुत मुश्किल बौद्धिक प्रक्रिया है, सबके बस की बात नहीं है। याद रखिएगा कि जनता के पैसे से इन चैनलों को भारी भरकम विज्ञापन दिए जाते हैं। सोचिएगा कि बड़े-बड़े सवालों को छोड़कर इस तरह के विजुअल से खबर बताई जा रही है या ध्यान भटकाया जा रहा है। इस पत्रकारिता का भी बचाव आपको ही करना है, क्योंकि आपको धर्म की राजनीति की रक्षा में हर तरह के अधर्म का बचाव करना है। यह धार्मिक कर्तव्य है आपका। ईपीएफओ का पैसा जब अदाणी समूह में लगा है और अखबार ने सवाल पूछे तो जवाब नहीं दिया गया। अदाणी समूह पर विपक्ष प्रधानमंत्री modi से सवाल करता है तो उनकी तरफ से जवाब नहीं मिलता। अदाणी समूह में निवेश पर रिपोर्टर सवाल पूछता है तो संस्थाएं जवाब नहीं देती हैं। जब जवाब नहीं आएगा तब कैसे पता चलेगा कि क्यों पैसा लगाया गया और यह गलत नहीं है। और अब जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद शेयरों के दाम गिरे हैं तो क्या उस पर विचार किया जाएगा?
कि अदाणी समूह में निवेश रोका जाए? इस सवाल का जवाब देने में किसी को क्या दिक्कत हो सकती है? अगर पेंशन और PF का पैसा डूब गया तो फिर क्या होगा? आज संसद परिसर में congress के सांसद काले लिबास में आए। जयराम रमेश से लेकर तमाम नेता काले कुर्ते और शर्ट में थे। बड़े से काले बैनर पर सत्यमेव जयते लिखा था। संसद भवन के परिसर में मार्च भी हुआ। congress सांसद मनीष तिवारी ने स्थगन प्रस्ताव के तहत rahul gandhi को अयोग्य ठहराए जाने के मसले पर चर्चा की मांग की है, नोटिस दिया है। लेकिन उसके पहले congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के कमरे में विपक्षी दलों की बैठक भी हुई। आज भी congress के साथ DMK, SP, JDU, BRS, CPM, RJD, NCP, CPI, IUML, MDMK, KC, TMC, RSP, AAP, JNK, NC और एसएस के नेता शामिल हुए। और इस बैठक में संयुक्त विपक्ष ने अदाणी महाघोटाले पर जेपीसी बनाने की मांग दोहराई। आज की बैठक में तृणमूल congress के दो सांसद भी शामिल हुए। प्रसून बनर्जी और जवाहर सरकार ने हिस्सा लिया। अभी तक तृणमूल congress ऐसी बैठकों से दूरी बना रही थी। इसके अलावा आज gandhi की प्रतिमा पर congress के सांसदों ने प्रदर्शन किया और modi अदाणी भाई भाई के नारे लगाए।
हम ये दिखाना चाहते हैं कि इस देश में डेमोक्रेसी को modi जी एक एक करके खत्म कर रहे हैं। एक तो पहले ऑटोनोमस बॉडीज को खत्म करते हुए आए, दूसरी तरह जो कानूनी तहत लोग चुनाव में जीत के आए उनको डरा धमका के उन्होंने हर जगह अपनी सरकार बनाने में गए। तीसरी बात, जो लोग झुकते नहीं उनको झुकाने के लिए ईडी का इस्तेमाल, सीबीआई का इस्तेमाल उन्होंने किया और कर रहे हैं भी।
आज काले कपड़ों में सदन में आए। कब तक congress पार्टी इतनी छोटे स्तर की राजनीति करती रहेगी? मैं पूछना चाहता हूं, चाहे वो satyagraha हो या काले कपड़े पहन रहे हैं, वो उससे क्या लोकतंत्र के मंदिर को अपमानित करना चाहते हैं? देश के कानून व्यवस्था को अपमानित, अपमानित करना चाहते हैं? क्या वो काले कपड़े जो पिछड़े समाज, जो ओबीसी के लिए अशब्द कहे गए हैं राहुल जी द्वारा, उसको वो जस्टिफाई करना चाहते हैं? क्या जिस कोर्ट ने, न्यायालय ने उनको कन्विक्ट किया है, उसके खिलाफ प्रदर्शन था।
रविवार को satyagraha और अब संविधान बचाओ आंदोलन। congress ने अदाणी समूह पर लगे आरोपों को लेकर पहले भी राजभवन से लेकर जिला स्तर और ब्लॉक स्तर पर प्रदर्शन किया है। rahul gandhi की सदस्यता जाने के बाद फिर से हर स्तर पर प्रदर्शन हो रहे हैं। सवाल है कि क्या इन प्रदर्शनों से प्रधानमंत्री narendramodi पर किसी प्रकार का राजनीतिक या नैतिक दबाव बन पाएगा और वे जांच के आदेश दे देंगे? loksabha में प्रधानमंत्री modi ने कह दिया था कि जिसे उज्ज्वला का सिलेंडर दिया है और नल जल योजना के तहत पानी का कनेक्शन दिया है, उससे होकर इन आरोपों को गुजरना होगा। क्या congress समाज के इस तबके तक अपनी बात पहुंचा पा रही है? rahul gandhi कई बार बोल चुके हैं कि मीडिया का साथ नहीं मिलता है, लेकिन चुनाव जीतने से कहीं ज्यादा बड़ी चुनौती इस वक्त है इन मामलों से जुड़ी खबरों को, सूचनाओं को जनता तक पहुंचा पाना। रविवार को congress का यह satyagraha कहां दिखाया गया, कहां नहीं और किस तरह का कवरेज अगले दिन अखबारों में हुआ है, इसका विश्लेषण और मूल्यांकन आप पाठकों और दर्शकों को करना है। लेकिन rahul gandhi को भी समझना होगा कि ट्विटर के जरिए वे कितने ही लोगों तक पहुंच रहे हैं। जब उनकी साढ़े चार महीने की पदयात्रा को मीडिया ने लोगों तक नहीं पहुंचने दिया तो फिर उन्हें सोचना चाहिए कि अदाणी समूह पर उनका हर दिन का ट्वीट किसके पास जा रहा है। आज भी rahul gandhi ने ट्वीट किया है कि एलआईसी की पूंजी अदाणी को, एसबीआई की पूंजी अदाणी को, ईपीएफओ की पूंजी भी अदाणी को। मोडानी के खुलासे के बाद भी जनता के रिटायरमेंट का पैसा अदाणी की कंपनियों में निवेश क्यों किया जा रहा है? राहुल लिखते हैं कि प्रधानमंत्री जी, न जांच न जवाब, आखिर इतना डर क्यों? प्रियंका gandhi के भावुक भाषण आज अतीक अहमद के घंटों कवरेज के सामने बेकार हो गए और इन पर चर्चा तक नहीं हुई।
बत्तीस साल पुरानी बात है, मई उन्नीस सौ इक्यानवे की बात है। मेरे पिता की शव यात्रा तीन मूर्ति भवन से निकल रही थी। अपनी मां के साथ और अपने भाई के साथ हम एक गाड़ी में बैठे थे। सामने भारतीय सेना की एक ट्रक थी, फूलों से लदी हुई थी। उसके ऊपर मेरे पिताजी का शव था। थोड़ी देर काफिला चला, पांच दस मिनट चला, फिर राहुल कहने लगे मैं उतरना चाहता हूं। तो मां ने मना किया। उस समय सुरक्षा का भी बहुत वो था, तो मां ने कहा नहीं, तुम उतर नहीं सकते। राहुल ने जिद की, नहीं मैं उतरूंगा। मैंने मां से कहा मां उतरने दो। राहुल गाड़ी से उतरा, उस सेना की ट्रक के पीछे खड़ा होके चलने लगा और तीन मूर्ति से लेके कड़ी धूप में अपने पिता के जनाजे के पीछे पीछे पैदल चलते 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 यहाँ पहुँचा। मेरे शहीद पिता के अंतिम संस्कार मेरे भाई ने किए। मेरे पिता का शव इस तिरंगे झंडे में लपेटा गया था। इस तिरंगे के नीचे मेरा मेरे पिता का शव था और उसके पीछे चलते चलते मेरा भाई यहाँ आया। उस शहीद पिता का अपमान भरी संसद संसद में किया जाता है। उस शहीद के बेटे को आप देशद्रोही कहते हैं, आप मीर जाफर कहते हैं, उसकी आप मां का अपमान करते हैं। आपके मंत्री मेरी मां का अपमान भरी संसद में करते हैं। आपके एक मुख्यमंत्री कहते हैं कि rahul gandhi को पता भी नहीं है कि उनका पिता कौन है। आपके प्रधानमंत्री, आपके प्रधानमंत्री भरी संसद में खड़े होकर कहते हैं कि ये परिवार नेहरू नाम को इस्तेमाल क्यों नहीं करता। पूरे परिवार का अपमान करते हैं, कश्मीरी पंडित समाज के रिवाज का अपमान करते हैं, जिसके तहत एक बेटा अपने बाप के मरने पर पगड़ी पहनता है, परिवार की परंपरा को आगे बढ़ाता है। लेकिन आप पर कोई मुकदमा नहीं होता, आपको दो साल की कोई सजा नहीं मिलती, आपको जेल की सजा नहीं मिलती, आपको संसद से कोई बाहर नहीं निकालता, आपको मना नहीं करता कि आठ सालों के लिए आप चुनाव नहीं लड़ सकते। मैं पूछना चाहती हूं क्यों आज तक हम चुप रहे हैं? हमारे परिवार का अपमान करते गए, करते गए, करते गए।
मेरा एक सवाल है, जिन्हें उज्ज्वला का सिलेंडर मिला है, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत घर मिला है और मुफ्त अनाज मिला है, उन्हें कैसे पता चलेगा या पता चला भी है कि अदाणी समूह को लेकर क्या-क्या सवाल उठ रहे हैं? आपको याद होगा जब 24 जनवरी को हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई और अदाणी समूह के कथित फ्रॉड को उजागर करने का दावा किया गया, तब कई निवेश संस्थाओं ने अपने निवेश पर फिर से विचार करने का आश्वासन दिया। अमेरिकी शेयर बाजार डाउ जोन्स ने अदाणी ग्रुप को सस्टेनेबल इंडेक्स से हटा दिया। इससे अब कोई इस मार्केट में इंडेक्स के जरिए अदाणी के शेयर नहीं खरीद सकेगा, ऐसी खबर आई थी और हमने अपने वीडियो में दिखाया था। अदाणी के शेयरों की मांग खत्म हो जाएगी, ये बताया गया था। निवेशकों की सुविधा के लिए शेयर बाजार में अलग-अलग सेक्टर के लिए इंडेक्स बनते हैं। एनर्जी के इंडेक्स में एनर्जी की कंपनियां डाली जाती हैं। कोई भी म्यूचुअल फंड जब एनर्जी इंडेक्स में पैसा लगाता है तो उसमें शामिल सारी कंपनियों के शेयर खरीद लेता है। डाउ जोन्स ने इस सूची से अदाणी एंटरप्राइजेस को हटा दिया, इसलिए अब कोई डाउजेंस के डाउजोन के सस्टेनेबल इंडेक्स में पैसा लगाएगा तो अदानी के शेयर नहीं खरीद पाएगा। यह बात बहुत जरूरी है कि आप ध्यान में रखें, तभी आप हिंदू अखबार में छपी ईपीएफओ से जुड़ी खबर को समझ पाएंगे। विकास धूत की खबर बताती है कि कैसे सेंसेक्स और निफ्टी से अदाणी समूह को जोड़ा गया ताकि ईटीएफ के जरिए इस समूह की कंपनी में भी पैसे का निवेश होता रहे। हिंदू की इस रिपोर्ट के अनुसार ईपीएफओ के फंड का 15% पैसा निफ्टी और सेंसेक्स से लिंक है एक्सचेंज ट्रेड फंड ईटीएफ के जरिए। 2022-23 के दौरान ईपीएफओ ने ईटीएफ में करीब ढाई लाख करोड़ से ज्यादा का निवेश किया। निफ्टी ने पिछले साल सितंबर में अदाणी एंटरप्राइजेस को इसमें शामिल कर लिया। अभी छह महीने के लिए और जुड़ा रहेगा। अदाणी पोर्ट तो 2015 से ही निफ्टी 50 का हिस्सा है। इस बारे में हिंदू ने जब सेंट्रल प्रोविडेंट फंड कमिश्नर से जवाब मांगा तो जवाब नहीं दिया गया। सवाल पूछा गया है कि क्या ईपीएफओ ने अपने फंड मैनेजर को निर्देश दिया है कि अदाणी समूह में निवेश जारी रखना है या नहीं। इसके बाद ईपीएफओ के ट्रस्टी ने हिंदू अखबार को बताया कि उन्हें पता नहीं है कि ईपीएफओ का पैसा अदाणी समूह की कंपनियों में लग रहा है। फाइनेंशियल टाइम्स वित्तीय दुनिया का एक बड़ा अखबार माना जाता है। इसकी एक खबर में और भी गंभीर तथ्यों की तरफ इशारा किया गया है। अगर इस पर सरकार का कोई मंत्री नहीं बोलेगा, जांच नहीं होगी, तो विपक्ष क्या करेगा? फिर हताशा में कुछ बोल देगा तो कोर्ट केस के जरिए मानहानि का मुकदमा कर दिया जाएगा। फाइनेंशियल टाइम्स में एक रिपोर्ट छपी है कि पिछले कुछ साल में अदाणी समूह में जो विदेशी निवेश आया है उसका करीब आधा हिस्सा अदाणी परिवार से संबंधित कंपनियों से आया है। इन कंपनियों को ऑफशोर शेल कंपनी कहा गया है, जिसे आज तक भारत सरकार ने परिभाषित नहीं किया है कि ऑफशोर शेल कंपनियां किसे कहा जाए। फाइनेंशियल टाइम्स ने यह जानकारी भारत में आने वाले विदेशी निवेश के आंकड़ों से निकाली है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि ऑफशोर कंपनियों से विदेशी निवेश आने पर पता करना मुश्किल हो जाता है कि किसका पैसा आ रहा है। अदाणी से जुड़ी ऑफशोर कंपनियों ने 2017 से 22 के बीच 2.6 अरब डॉलर का निवेश समूह में किया। ये कुल 5.7 अरब डॉलर की एफडीआई का 45% हिस्सा है। अदाणी समूह को एफडीआई देने वाली अधिकतर ऑफशोर कंपनियों को प्रमोटर की श्रेणी में दिखाया गया है, जिसका मतलब है कि वे अदाणी या उनके परिवार की करीबी इकाइयां हैं।
यह सब मामूली आरोप नहीं है। 2018-19 की पुरानी खबरों को निकाल कर देखिए। जब नोटबंदी के फेल होने को लेकर सवाल उठा तो सरकार ने कहना शुरू कर दिया कि लाखों शेल कंपनियों को बंद कर दिया गया है, काला धन बंद हो गया है। अब जब अदाणी समूह में शेल कंपनियों की कथित भूमिका की बात आ रही है तो प्रधानमंत्री जवाब ही नहीं दे रहे। फाइनेंशियल टाइम्स ने लिखा है कि कहां से पैसा आ रहा है इसका पता नहीं है, तो क्या इस तरह के अज्ञात पैसे से अदाणी समूह का साम्राज्य खड़ा हो सकता है? सरकार को जवाब तो देना चाहिए। इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि जितना एफडीआई के डेटा में दिखाई दे रहा है, हो सकता है कि अदाणी समूह में उससे ज्यादा पैसा आया हो। हमने आपको पहले के वीडियो में बताया है कि सरकार ने संसद में बताया है कि शेल कंपनियों को परिभाषित नहीं किया गया है, लेकिन आज congress नेता जयराम रमेश ने एक ट्वीट किया है। जयराम रमेश ने सरकार की तरफ से जारी प्रेस विज्ञप्ति दिखाते हुए कहा कि 8 जून 2021 को सरकार ने शेल कंपनियों को खतरा बताते हुए उन पर बने टास्क फोर्स की गतिविधियों पर प्रेस विज्ञप्ति जारी की है। 21 मार्च 2023 को सरकार ने राज्यसभा में जवाब दिया कि शेल कंपनियों की कोई परिभाषा नहीं है और इसकी कोई जानकारी नहीं है, मोदानी है तो मुमकिन है। शेल कंपनियों पर टास्क फोर्स बनाने के बाद भी सरकार कैसे कह सकती है कि शेल कंपनियों को परिभाषित नहीं किया गया है? समस्या यह है कि congress 100 से अधिक सवाल पूछ चुकी है। जब तक सभी प्रश्नों के जवाब नहीं आएंगे तब तक कैसे पता चलेगा कि सरकार के पास जवाब है भी। वॉल स्ट्रीट जर्नल में विनोद अदाणी को लेकर एक नई खबर छपी है। पिछले दिनों भी मॉर्निंग कॉन्टेक्स्ट ने विनोद अदाणी को लेकर खबर छापी थी, जिसके बारे में हम आपको 14 मार्च के अपने वीडियो में बता चुके हैं। वॉल स्ट्रीट जर्नल की शॉन ली की खबर है और उसकी हेडिंग देखिए, लिखा है कि अदाणी के डील के पीछे गुमनाम बड़े भाई का हाथ, जिसमें बताया गया है कि गौतम अदाणी अदाणी समूह के चेहरे भर हैं। ये आरोप hindenburg ने अपनी रिपोर्ट में भी लगाया और कहा कि दशकों तक बड़े अदाणी विदेशों में शेल कंपनियों को मैनेज करते रहे। इसके जरिए अदाणी समूह के स्टॉक को मैनिपुलेट किया गया, कृत्रिम तरीके से शेयरों के दाम ऊपर चढ़ाए जाते रहे और निवेशकों को पता नहीं चलने दिया गया। वॉल स्ट्रीट जर्नल की खबर में कहा गया है कि विनोद अदाणी ने सिंगापुर की एक कंपनी का इस्तेमाल किया।
इसके जरिए ऑस्ट्रेलिया में अदाणी की खनन कंपनी के हिसाब किताब को मैनेज किया गया ताकि किसी को पता न चले कि कंपनी घाटे में है। अखबार ने लिखा है कि सिंगापुर की इस कंपनी में विनोद अदाणी निदेशक थे। उन्हें दुबई की एक निवेश कंपनी से काफी बड़ा लोन मिला है। दुबई की निवेश कंपनी भी विनोद अदाणी मैनेज करते हैं। इस पैसे से ऑस्ट्रेलिया में अदाणी की कंपनी को पैसा दिया गया। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने लिखा है कि दुबई के फंड का पैसा किसका था यह पता नहीं चला, अखबार पता नहीं लगा सका। वॉल स्ट्रीट जर्नल की यह खबर भारतीय अखबार मिंट में भी छपी है। यही तो आरोप लग रहे हैं कि ऐसा क्यों है कि पैसा किसका है पता नहीं चल पा रहा। इंडियन एक्सप्रेस की खबर भी तो इसी तरह की थी। रक्षा उत्पादन से जुड़ी कंपनी में मॉरिशस की कंपनी का निवेश है और वह पैसा किसका है पता नहीं। अगर जांच नहीं होगी तो पता कैसे चलेगा। अदाणी समूह ने 413 पन्नों के जवाब में फ्रॉड के आरोपों का खंडन किया है, मगर उसके बाद उनके खंडन को चुनौती देने वा-, चुनौती देने वाली कितनी ही खबरें आ गईं जिन पर बात नहीं हो पा रही है। rahul gandhi कह रहे हैं, लेकिन उनकी बात पहुंच कहां रही है, किस तक पहुंच रही है।
अदानी जी की शेल कंपनीज हैं, अदानी जी की शेल कंपनीज हैं, उसमें बीस हजार करोड़ रुपया किसी ने इन्वेस्ट किया। अदानी जी का पैसा नहीं है, का पैसा नहीं है। अदानी जी का इंफ्रास्ट्रक्चर बिजनेस है, पैसा किसी और का है। सवाल यह है, ये जो बीस हजार करोड़ रुपए हैं ये किसके हैं? ये सवाल मैंने पूछा। इस देश में लोकतंत्र खत्म हो गया है। इस देश के लोग जिन जो इनके दिल में है, हमारे दिल में है, बोल नहीं सकते हैं। इस देश के इंस्टीट्यूशन पर आक्रमण हो रहा है और उस आक्रमण का मैकेनिज्म क्या है? उस आक्रमण का मैकेनिज्म narendramodi जी और अदानी जी का रिश्ता है, वो फाउंडेशन है। मैं narendramodi जी पर सवाल नहीं पूछ रहा हूं, मैं अदानी जी पर सवाल पूछ रहा हूं। bjp अदानी जी को क्यों प्रोटेक्ट कर रही है? आप narendramodi जी को प्रोटेक्ट कीजिए। मैं अदानी जी पे पूछ रहा हूं, आप अदानी जी को क्यों प्रोटेक्ट कर रहे हो? आप इसलिए अदानी जी को प्रोटेक्ट कर रहे हो क्योंकि आप ही अदानी हो।
कभी अदाणी समूह कहता है कि विनोद अदाणी का अदाणी कंपनियों में कोई मैनेजेरियल रोल नहीं है। फिर 15 मार्च को सीएनबीसी चैनल ने रिपोर्ट कर दिया कि अदाणी समूह ने चैनल से कहा है कि अंबुजा सीमेंट और एसीसी का अधिग्रहण करने वाले एंडेवर ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट पर विनोद अदाणी का नियंत्रण है और इसके मालिक अदाणी समूह है।
सीएनबीसी ने लिखा है कि इस जवाब से साफ होता है कि अदाणी समूह और विनोद अदाणी को एक ही इकाई के रूप में देखा जाना चाहिए। गौतम अदाणी तो भारतीय हैं, मगर विनोद अदाणी तो दूसरे देश के नागरिक हैं। क्या उन पर उठने वाले ये सवाल भी भारत पर हमला हैं? ठीक है कि लोग धर्म की राजनीति में होश गंवा बैठे हैं, मगर बेहोशी में भी इतना तो पता चल ही जाता होगा कि कौन भारत का नागरिक है और कौन साइप्रस का। विनोद भले ना देखे, मगर विनोद को देखने वाले दर्शक तो समझ ही जाते होंगे, है कि नहीं विनोद? बाकी आप गोदी मीडिया से पत्रकारिता सीखते रहें, मलमूत्र के विशेषज्ञ तो बन ही जाएंगे। नमस्कार, मैं ravish kumar.